4 PM News Network में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। केशव प्रसाद मौर्य ने जब कहा कि संगठन सबसे बड़ा होता है तो इस बात के मायने बहुत सारे निकाले गए, लेकिन अब चर्चा इस बात पर भी चल रही है कि क्या भारतीय जनता पार्टी को जो तलाश है एक नए अध्यक्ष की, वो केशव प्रसाद मौर्य के रूप में पूरी हो रही है। केशव मौर्य अगर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष बन जाते हैं तो आप ये मानिए कि पिछले कार्यकाल में जब वो डिप्टी सीएम थे, अब भी डिप्टी सीएम हैं, साढ़े चार पौने पाँच बरस में yogiadityanath केशव प्रसाद के घर की दूरी डिस्टेंस बताते हैं दो तीन किलोमीटर का है, साढ़े चार बरस लग गए थे तब पहुंचे थे। चूँकि पिछड़ों के नेता कहे जाते हैं, बड़े नेता माने जाते हैं, ज़मीन पर क्या हाल है ये तो मैं नहीं कह सकता, हार गए थे अपनी सीट। लेकिन 2017 से पहले 16 में भी कार्यकाल उन्हीं के पास था। ऐसे समय में अगर केशव प्रसाद मौर्य नड्डा साहब से मुलाकात करने के बाद, क्या चूंकि ये संघ से भी जुड़े हुए हैं, पिछड़ों के बहुत बड़े नेता भी हैं और देश में सभी जगह बिहार, बंगाल, uttar pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Maharashtra, कहीं भी चले जाइए आप, दलितों का एक वर्ग, अति पिछड़ों का एक वर्ग और पिछड़ों का एक वर्ग भारतीय जनता पार्टी से छूटा है। दलितों की बात तो ये समझ में आ सकती है कि साहब संविधान के खतरे होने की बात की जा रही थी, पिछड़े भी इसी बात को लेकर के शायद नाराज़ हैं। और uttar pradesh में Akhilesh Yadav ने जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की, मैं कह सकता हूं कि बहुमत में आने वाली सरकार की एक कुर्सी की दो, एक या दो टांगे तोड़ दी हैं, कुर्सी की टांगे कह रहा हूं मैं, और मत समझिएगा, वो पिछड़ों के, अति पिछड़ों के बल पर ही किया है। क्योंकि ये गुलदस्ता अमित शाह ने जिस प्रकार से सजाया था, दलितों को कुछ कुछ वर्ग को अपनी तरफ लेकर के, और पिछड़ों की जो राजनीति कर, चूंकि भारतीय जनता पार्टी का जो कोर वोट है वो तो दस बारह परसेंट है, बनिया वोट मिलता है, थोड़ा ठाकुर मिल जाता है, थोड़ा पंडित मिल जाता है, और क्या है, बाकी मुस्लिम वोट देते नहीं हैं, सिख वोट देते नहीं हैं। तो ये पिछड़े का जो पचास साठ परसेंट का जो जंक है, इसका बड़ा हिस्सा अमित शाह अपनी तरफ लेकर आए थे। ऐसे समय में अब चूंकि uttar pradesh ही एक बहुत बड़ा सूबा है, वहाँ बहुत बड़ा नुकसान भी हुआ था और आसपास की जगह भी मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसे समय में अगर केशव प्रसाद मौर्य की ये बात चल रही है कि उनको भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष बना दिया जाएगा, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होनी चाहिए। और इसके अंदर मैंने जो भी कहा था कि वो जो मोदी योगी के और मौर्य साहब के जो बीच में डिस्टेंसेस थे, वो किसी तरीके से ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। मैंने आपसे पिछले एपिसोड में कहा कि संगठन के विधायक भी और नेता भी और लोकसभा लोकसभा के मेंबरान भी केशव मौर्य से मिलते हुए भी नजर आए दिल्ली में। पचास नेताओं की, संदीप चौधरी आते हैं उस पर एबीपी पर, वो पूरा पढ़कर सुना रहे थे, मैं सुन रहा था, नेताओं की लिस्ट है जो केशव प्रसाद मौर्य से मिले हैं। अब उनसे जब मिले हैं तो क्या वजह है, उसके बाद फिर वो नड्डा साहब से मिले हैं। तो केशव प्रसाद मौर्य जो मिले हैं नड्डा साहब से, इस बात की चर्चा है। तो ऐसे समय में yogiadityanath के जो आपस में डिस्टेंसेस हैं, तो अब तो फिर yogiadityanath जी अगर मुख्यमंत्री के पद पर आसीन रहते हैं तो रिपोर्ट करनी पड़ेगी केशव प्रसाद मौर्य साहब को, जो आपके और हमारे इस समय uttar pradesh के डिप्टी सीएम। तो ये खेल चल रहा है। अभी मीटिंग में जिस प्रकार से आपने सबने सुना yogiadityanath जी और केशव प्रसाद मौर्य के बीच में, हालांकि डायरेक्टली नहीं है वो, लेकिन अपनी अपनी बात कह रहे थे। जहां yogiadityanath ने जी ने कहा कि अति आत्मविश्वास की वजह से ये हार हुई है, जिम्मेदारी जबकि सीएम की होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन जब उनको बीच-, पीछे से हटा दिया गया है, कैंपेन से उनको ज़्यादा एग्रेसिव वे में उनको रोल नहीं दिया गया है, तो ऐसे समय में क्या होता? तो ऐसे समय में अगर एक पिछड़े को भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष बना दिया जाता तो तमाम प्रदेशों में एक तो ये मैसेज चला जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी अब पिछड़ों को सही प्रतिनिधित्व दे रही है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष भी केशव प्रसाद मौर्य को बना दिया गया। और अब आकर के वो मुख्यमंत्री yogiadityanath से किस प्रकार से काम करेंगे, वो है ना कभी के दिन बड़े और कभी की रात बड़ी। चूँकि इसमें कोई दो राय नहीं कि yogiadityanath जी ने जो अपना पूरा का पूरा कार्यकाल चलाया है, उसमें ना तो उनके करीब कोई नेता है, चूँकि आरएसएस से तो आते नहीं हैं योगी जी, और ना भारतीय जनता पार्टी, इनका तो अपना युवा वाहिनी था पहले, और ये अपना जो उनका मठ है उसी से आते हैं, ये गोरखनाथ पीठ से। तो ऐसे समय में अगर अध्यक्ष बन जाते हैं केशव प्रसाद मौर्य, तो योगी जी के बीच में भी पता चलेगा कि अब आया है ऊंट पहाड़ के नीचे। खैर, वो एक हमारे ख्याली पुलाव हो सकते हैं, लेकिन एक बड़ी खबर भारतीय जनता पार्टी के मद्देनज़र, yogiadityanath जी के मद्देनज़र ये बात वाकई मानी जा सकती है कि अगर केशव प्रसाद मौर्य भी BJP के प्रेसिडेंट बनते हैं तो uttar pradesh के अलावा तमाम पिछड़ों में ये मैसेज देने में भारतीय जनता पार्टी कामयाब हो जाएगी कि देखिए हमने पिछड़ों को भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष बनाया, लिहाजा जो पिछड़ा Akhilesh Yadav के, ममता बनर्जी के या तेजस्वी यादव के पक्ष में चला गया है, हो सकता है वो वापस आ जाए। हालांकि इस बारे में मैं बात करना ज़रूरी समझता हूँ कि भले ही वो कद ऊंचा करके केशव प्रसाद मौर्य को अध्यक्ष बना दें, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य पिछड़ों के इतने बड़े नेता है नहीं। मेरी नज़र में कोई और नेता आता है। मुझे uttar pradesh के चीफ मिनिस्टर भी किशोर साहब जो हैं, वो केशव कौशल किशोर साहब जो मोदी जी काफ़ी अपने साथ लेकर घूम रहे थे, तो उनका नाम याद आता है जब भी कभी, ये मैं अपनी पर्सनल बात बता रहा हूँ। खैर, लेकिन पिछड़ों के इतने बड़े वो नेता हैं नहीं, लेकिन फिर भी जब कद बन जाता तो कद बन जाता, उसमें कोई दिक्कत थोड़ी ना है। ऐसे समय में भारतीय जनता पार्टी एक तीर से कई निशाने कर सकती है। पिछला पिछला जो छूट करके चला गया वो वापस भी आ सकता है। और ये खबर काफ़ी ज़्यादा, मैं अकेले की बात नहीं कर रहा हूँ ना, मैं अपने मन से कोई खबर बना रहा हूँ, देश के बड़े-बड़े पत्रकार केशव प्रसाद मौर्य के बारे में ये बात करने लगे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के शायद वो नेक्स्ट अध्यक्ष हो सकते हैं।
आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ हाजिर हो जाता हूँ। जय हिंद।